दोस्तों, आप नरक से गुजर रहे हो तो भी चलना जारी रखिए। बाहर निकलने का यही एक मार्ग होता है। और सपने हमेशा बड़े देखिए, क्योंकि बड़े सपने ही आदमी के खून में उबाल ला सकते हैं। यकीन मानिए दोस्तों कि you are stronger than you think. आप में वो सारी शक्तियां हैं जो एक सफल व्यक्ति में होती हैं, या यूँ कहिए कि उससे अधिक ही, बस आपको अपनी क्षमताओं का पता नहीं है। डेली के लिए एक टारगेट ज़रूर सेट करें और उसे शाम से पहले अचीव करने का प्रयास करें। और सबसे बड़ी बात, जो सबसे महत्वपूर्ण काम है उसको सुबह के 10 बजे से पहले कंप्लीट कर लें। पूरा दिन आपका बहुत ही अच्छा बीतेगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STUDY WITH Gyan Prakash में। आज 21 जनवरी है। आइए शुरू करते हैं आज के दैनिक रोजगार समाचार। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं सबसे पहले यूपी में होने वाले चुनावों के बारे में। हाई कोर्ट ने यूपी चुनाव टालने की याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की लखनऊ खंडपीठ ने यूपी विधानसभा चुनाव टालने की एक याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। न्यायमूर्ति ए आर मसूदी और न्यायमूर्ति एन के जौहरी की खंडपीठ ने जनहित याचिका को खारिज कर दिया। चुनाव अधिसूचना को इस आधार पर चुनौती दी गई थी कि यूपी में कोविड नाइन्टीन का जबरदस्त प्रकोप है और संविधान के अनुसार वर्तमान सरकार के कार्यकाल की समाप्ति के बाद ही चुनाव होने चाहिए। यूपी टीईटी 2021 के बारे में कई सारी खबरें हैं, तो क्रम से देखते हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा जो कि 23 जनवरी को होने वाली है, तो इसके लिए केंद्रों से 200 गज की दूरी तक धारा 144 लागू रहेगी। केंद्र व्यवस्थापक, पर्यवेक्षक, सेक्टर मजिस्ट्रेट और स्टैटिक मजिस्ट्रेट ही कैमरा रहित कीपैड वाला मोबाइल प्रयोग कर पाएंगे। डीएम संजय कुमार खत्री ने Saint Anthony girls inter college में केंद्र व्यवस्थापकों और सेक्टर मजिस्ट्रेटों की बैठक में बताया कि जिले में पहली पाली में एक सौ तिरासी परीक्षा केंद्रों पर कुल आठ लाख चालीस हज़ार, मतलब कुल मिला के देखा जाए तो चौरासी हज़ार सत्रह परीक्षार्थी शामिल होंगे। तो ये जो आंकड़ा है यह प्रयागराज का है। और इसी के साथ खबर ये भी है कि दूसरी पाली में प्रयागराज में 132 परीक्षा केंद्रों पर कुल उनसठ हज़ार आठ सौ पंचानवे परीक्षार्थी परीक्षा देंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर खबर है कि टीईटी का लाइव सर्विलांस अब नहीं होगा और इसकी पूरी रिकॉर्डिंग करवाई जाएगी। तो रविवार को होने वाली यूपी टीईटी का लाइव सर्विलांस नहीं होगा। सर्विलांस के बजाय पीएनपी ने सभी केंद्रों पर लगे सीसीटीवी कैमरे की पूरी रिकॉर्डिंग मंगाने का फैसला किया है। इस संबंध में केंद्र व्यवस्थापकों को निर्देश भेजे जा चुके हैं। सभी केंद्रों में सीसीटीवी के एक्टिव होने के प्रमाण पत्र भी लिए जा चुके हैं। पूर्व की परीक्षाओं में पहले पेपर खोलने और परीक्षा संपन्न होने के बाद ओएमआर सील करने की रिकॉर्डिंग मंगाई जाती थी, लेकिन इस बार पहली व दूसरी पाली में क्रमशः मतलब पूरे सेशन का दस से साढ़े बारह बजे और ढाई से पाँच बजे तक की पूरी रिकॉर्डिंग को मंगाया गया है। मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र ने सभी डीएम को निर्देश दिए हैं कि परीक्षा सुचितापूर्ण कराना उनकी जिम्मेदारी है। केंद्र पर कोई भी किसी भी सूरत में स्मार्टफोन लेकर नहीं जाना चाहिए। और इसी के साथ पर्चा लीक जैसी घटना बर्दाश्त नहीं होगी, ये मुख्यमंत्री का कहना है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा की शुचिता के मद्देनजर सुरक्षा सभी आवश्यक बंदोबस्त किए जाएं। पर्चा लीक जैसी घटना कतई स्वीकार नहीं होगी। किसी अव्यवस्था अथवा अप्रिय घटना के लिए संबंधित जिलाधिकारी, बीएसए, परीक्षा केंद्र प्रभारी सभी की जिम्मेदारी तय होगी। संदिग्ध अराजक तत्वों पर नजर रखी जाए। मुख्यमंत्री ने गुरुवार को टीम नाइन की बैठक में कहा कि तेईस जनवरी को प्रस्तावित टीईटी के व्यवस्थित आयोजन के लिए सभी तैयारियों को परखा जाए। मुफ्त खाद्यान्न वितरण को सुचारू रखा जाए। रैन बसेरों में मुसाफिरों, निराश्रितों की जरूरतों का ख्याल रखें। गौ आश्रय स्थलों पर ठंड से बचने के लिए अलाव आदि की उपलब्धता की जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो ट्वीट हुए हैं CM office government of UP से कि तेईस जनवरी को शिक्षक पात्रता परीक्षा के व्यवस्थित आयोजन के लिए सभी तैयारियों की परख कर ली जाए। यदि कोई कोविड पॉजिटिव अभ्यर्थी परीक्षा देने का इच्छुक है तो उसके लिए पृथक कक्ष की व्यवस्था दी जाए। हर केंद्र पर एक कोविड केयर सेंटर स्थापित रहे। तो यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति कोविड पॉजिटिव है और वो परीक्षा में शामिल होना चाहता है तो उसके लिए भी व्यवस्था यहाँ पर की गई है। शिक्षक पात्रता परीक्षा की शुचिता के दृष्टिगत सुरक्षा संबंधी सभी आवश्यक बंदोबस्त किए जाएं। पर्चा लीक जैसी कोई घटना कतई स्वीकार नहीं होगी। किसी अव्यवस्था या अप्रिय घटना के लिए संबंधित डीएम, बीएसए, परीक्षा केंद्र प्रभारी सभी की जिम्मेदारी तय होगी। ये दो ट्वीट किए गए हैं और दोनों ट्वीट आपके सामने हैं। तो देखो यहाँ पर बड़ी बात क्या है कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जिसको ये संदेह है कि वो कोविड पॉजिटिव है तो भी वो परीक्षा दे पाएगा, उसके लिए भी व्यवस्था करवाई जाएगी। और साथ ही साथ ये भी है कि अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर निर्धारित समय से 30 मिनट पहले पहुंचना होगा। साथ ही कोविड गाइडलाइन का पालन अनिवार्य रूप से करना है। मास्क पहनकर और सैनिटाइजर के साथ ही अभ्यर्थियों को केंद्र में प्रवेश दिया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अब बात UPTET की हो रही है तो आपके लिए रिवीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पर्यावरण विज्ञान से संबंधित जो वीडियोज़ हैं वो अपलोड किए जा रहे हैं लगातार आपके चैनल पर, यानी कि STUDY WITH Gyan Prakash पर। तो ये वीडियो जो कि आप, जिसका थंबनेल आपकी स्क्रीन पर है, देखिए 2017 से लेकर 2021 तक आपको याद होगा कि 28 नवंबर को जो परीक्षा हुई थी, जो परीक्षा कैंसिल हो गई, तो उस परीक्षा के जो प्रश्न है वो प्रश्न भी साथ ही साथ 2017 से लेकर लेटेस्ट एनवायरनमेंट के सभी प्रश्नों को इस वीडियो में शामिल किया गया है ताकि आपका एक तीव्र गति से रिवीजन हो सके। 30 मिनट का ये वीडियो है जो कि डेफिनेटली आपको कई सारे अंक दिलवा सकता है। तो रिवीजन के लिए इससे बेहतर वीडियो आपको नहीं मिलेगा पूरे यूट्यूब पर। तो ये वीडियो आप ज़रूर वॉच कीजिएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया गया है। तो परीक्षा से पहले इस वीडियो को जरूर वॉच कीजिएगा और परीक्षा से पहले कई सारे वीडियोज अपलोड होने वाले हैं जो कि आपका मेगा रिवीजन करवाएंगे। तो सारे वीडियोज आप लगातार देखते रहिए UPTET परीक्षा से पहले तक। देखिए फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आज एक नया विज्ञापन जारी किया गया है और इस पर आवेदन भी आज से ही शुरू हो रहे हैं। हालांकि ये विज्ञापन नया नहीं है, स्टाफ नर्स पुरुष परीक्षा 2017 का यह पुनर्विज्ञापन है, इसे वर्ष 2022 में पुनर्विज्ञापित किया गया है। ठीक है, तो ये 21 जनवरी यानी कि आज से आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगा। जो विस्तृत नोटिफिकेशन है ये जब दोपहर के बाद लगभग उपलब्ध होगा आपको। आपको ये बता दें कि यहाँ पर कुल पदों की संख्या है 558। ठीक है, कितने पद हैं? 558 पद हैं और ये पद अभी जो है घट बढ़ भी सकते हैं। शैक्षिक अर्हता के बारे में अभी जानकारी जब पूरा नोटिफिकेशन आ जाएगा उसके बाद आपको उपलब्ध होगा। आयु सीमा जो है देखिए 1 जुलाई 2017 से गणना की जाएगी इसकी। तो 2017 को आयु सीमा 21 से 40 वर्ष होनी चाहिए, यानी कि 2 जुलाई 1977 के पूर्व और 1 जुलाई 1996 के बाद का नहीं होना चाहिए। ये बात ध्यान दीजिएगा। और इसी के साथ ऑनलाइन आवेदन आज से शुरू हो रहे हैं। ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की जो लास्ट डेट है वो 17 फरवरी रहेगी। तो चलिए, एक नया विज्ञापन आज जारी हो रहा है और इस पर आप आवेदन कर सकते हैं। पूरी जानकारी मैं आपको उपलब्ध करवाऊंगा जब नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा उसके बाद। आगे बढ़ते फ्रेंड्स, नई भर्ती शुरू करने की मांग किया प्रदर्शन। तो सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी और पीजीटी का नया विज्ञापन जारी करने की मांग को लेकर बेरोजगारों ने गुरुवार को चयन बोर्ड पर प्रदर्शन किया। कहा कि 15 जनवरी तक टीजीटी पीजीटी का नया विज्ञापन देने की बात कही गई थी, जिसका बेरोजगार इंतजार कर रहे हैं। प्रवक्ता हिंदी का संशोधित परिणाम और 2016 के चयनित शिक्षकों का समायोजन भी जल्द करने की मांग उठाई गई। तो जो बात पहले कही गई थी उस बात के मद्देनज़र अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि टीजीटी पीजीटी का जो विज्ञापन जारी होना था उसको जारी किया जाए और इसके लिए छात्रों ने आयोग पर प्रदर्शन भी किया है। देखिए फ्रेंड्स, एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है रिजर्वेशन से संबंधित। तो पूरी खबर मैं आपके सामने रखता हूं और ध्यान से इसको आप सुनिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि एक परीक्षा अधिक से अधिक किसी व्यक्ति की वर्तमान सक्षमता को प्रतिबिंबित कर सकती है, उसकी क्षमताओं, सामर्थ्य या उत्कृष्टता के सरगम को नहीं, जो कि अनुभव, बाद के प्रशिक्षण और व्यक्तिगत चरित्र से ही आकार लेते हैं। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने मेडिकल प्रवेश पीजी परीक्षा में ओबीसी और EWS आरक्षण से जुड़े अपने फैसले में कहा है कि योग्यता का अर्थ अंक तक सीमित नहीं रखा जा सकता।
जब परीक्षाएं संसाधन आवंटन की प्रणालियों से अधिक होने का दावा करती हैं तो वे छात्रों या पेशेवरों के रूप में व्यक्तियों के मूल्य का पता लगाने की एक विस्तृत, एक विकृत प्रणाली को जन्म देती हैं। व्यक्तियों के मूल्य का पता लगाने की एक विकृत प्रणाली को जन्म देती हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमें मेरिट के अर्थ को फिर से समझने की ज़रूरत है। उदाहरण के लिए, यदि कोई उच्च अंक प्राप्त करने वाला उम्मीदवार अपनी प्रतिभा का उपयोग अच्छे कार्यों करने के लिए नहीं करता है तो उन्हें मेधावी कहना मुश्किल होगा। सिर्फ उच्च अंक प्राप्त करने वालों को मेधावी नहीं कहा जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यदि योग्यता एक सामाजिक अच्छाई है जिसे संरक्षित किया जाना चाहिए तो हमें पहले योग्यता की सामग्री की आलोचनात्मक जांच करनी चाहिए। तो फिलहाल फ्रेंड्स, जो पूरी न्यूज़ है वो भी एक बार आप लोग देख लीजिए। सुप्रीम मुहर, मेडिकल में ओबीसी व ईडब्ल्यूएस का कोटा बरकरार रहेगा, योग्यता प्रतियोगी परीक्षाओं के नतीजे की संकीर्ण परिभाषा तक सीमित नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि योग्यता प्रतियोगी परीक्षाओं के परिणाम की संकीर्ण परिभाषा तक सीमित नहीं कर सकते, क्योंकि इन परीक्षाओं से सिर्फ अवसर की औपचारिक समानता पर हासिल होती है। शीर्ष कोर्ट ने कहा कि आरक्षण योग्यता के विपरीत नहीं बल्कि इसके वितरण प्रभाव और वितरण प्रभाव को आगे बढ़ाता है। यह कहते हुए शीर्ष कोर्ट ने केंद्र सरकार को मेडिकल का मेडिकल पाठ्यक्रमों में अखिल भारतीय कोटा, जो कोटा होता है ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का, उसको जो है क्रमशः ओबीसी के 27% और ईडब्ल्यूएस के लिए 10% प्रदान करने की अनुमति प्रदान कर दी है। शीर्ष अदालत ने कहा कि यह तर्क नहीं लगाया जा सकता कि परीक्षाओं की तारीखें तय होने के बाद नियमों में बदलाव किया जाए या एआईक्यू सीटों में आरक्षण से पहले केंद्र को इस अदालत की अनुमति लेने की जरूरत नहीं थी और इस तरह इसका फैसला सही था। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने बृहस्पतिवार को कहा कि किसी भी न्यायिक हस्तक्षेप से इस साल प्रवेश प्रक्रिया में, मतलब जो प्रवेश प्रक्रिया है वो जारी रहेगी। ठीक है, पात्रता में किसी भी बदलाव से प्रवेश प्रक्रिया में देरी होगी, क्रॉस मुकदमे भी होंगे। हम अब भी महामारी के बीच में हैं और देश को डॉक्टरों की ज़रूरत है। शीर्ष अदालत ने कहा कि प्रतियोगी परीक्षाएं कुछ वर्षों को, कुछ वर्गों को मिले आरक्षण के आर्थिक सामाजिक लाभ को नहीं दर्शाती हैं, लिहाजा योग्यता को सामाजिक रूप से प्रासंगिक बनाया जाना चाहिए। तो बेसिकली जो आरक्षण मिल रहा था ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, वो आरक्षण जारी रहेगा और इस पर ही ये डिसीजन आया है। और पिछड़ेपन का प्रभाव केवल इसलिए ख़त्म, देखिए यहाँ पर यह नहीं कहा जा सकता कि पिछड़ेपन का प्रभाव केवल इसलिए ख़त्म हो जाता है कि उम्मीदवार के पास स्नातक योग्यता है। वास्तव में स्नातक योग्यता कुछ सामाजिक और आर्थिक गतिशीलता प्रदान कर सकती है, लेकिन यह उच्च वर्ग और पिछड़े वर्गों के बीच समानता पैदा नहीं करती है।
तो ओबीसी के लिए पीजी कोर्स में आरक्षण रहेगा और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आरक्षण योग्यता के विपरीत नहीं है। संविधान के अनुच्छेद पंद्रह पाँच में स्नातक व स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में अंतर नहीं है। कुछ मामलों में माना गया कि सुप्रीम स्पेशलिटी में आरक्षण नहीं हो, लेकिन यह कभी नहीं माना गया कि मेडिकल पीजी में आरक्षण की अनुमति नहीं है, ऐसा कहना है शीर्ष अदालत का। और पाँच साल से कम उम्र के बच्चों को न लगाएं मास्क। तो केंद्र सरकार ने कोरोना प्रबंधन के लिए 18 साल से कम उम्र के किशोरों और बच्चों के लिए संशोधित दिशा निर्देश जारी किए हैं। सरकार ने कहा कि पाँच साल या उससे कम उम्र के बच्चों को मास्क नहीं लगाना चाहिए। संक्रमण की गंभीरता और स्टेरॉयड के इस्तेमाल के बावजूद 18 साल से कम उम्र के बच्चों को एंटीवायरल या मोनोक्लोनल एंटीबॉडी नहीं दिया जाना चाहिए। दिशा निर्देश के अनुसार छः से ग्यारह साल के बच्चे अभिभावकों की देखरेख में जरूरत के मुताबिक मास्क पहन सकते हैं, हालांकि उसे सुरक्षित और उचित तरीके से पहनाया जाना चाहिए। तो ध्यान दीजिएगा कि पाँच साल से कम उम्र का बच्चा अगर आपके घर में है तो उसको मास्क मत लगाइएगा, ठीक है। एक दिन में तीन लाख से ज़्यादा संक्रमित, तो फिलहाल संक्रमण की दर बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। बृहस्पतिवार को मिले कुल तीन लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ बत्तीस संक्रमित, दो सौ चौंतीस दिनों में सबसे अधिक है। और ये बीमारी वाकई बहुत तेज़ी से फैल रही है, आपको बहुत अधिक सावधान रहने की आवश्यकता है। तो सोशल डिस्टेंसिंग और कोविड प्रोटोकॉल का पूरा पालन करें। और देखिए फ्रेंड्स, कोरोना का टीका बेहद उपयोगी साबित हो रहा है। अस्पताल में भर्ती संक्रमितों पर गौर करें तो पचास फीसदी मरीज ऐसे हैं जिन्होंने एक भी टीका नहीं लगवाया। संक्रमण की चपेट में आने के बाद उनकी स्थिति गंभीर बन गई। तो टीका बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और मरने वाले दो लोगों ने नहीं लगवाया था टीका। तो नए साल में कोरोना संक्रमित चार मरीजों की मौत हुई है, उसमें से दो लोगों को टीका नहीं लगा था। तो टीका अगर आपने नहीं लगवाया है तब आप टीका ज़रूर लगवा लें और ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके घर में नहीं लगा है तो उन्हें भी आप ज़रूर लगवाएं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की पूरी update. Thank you so much. Please do like and share. शीघ्र मिलते हैं आपसे नए वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और स्टडी को जारी रखिए। UPTET पर आपको प्रैक्टिस सेट मिलते रहेंगे, यानी कि मेगा रिवीजन, तो वो आप करते रहिएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Thank you so much.